हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे Dabbakaya pachadi यानी बड़े नींबू का अचार। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने ग्यारह ये बड़े साइज़ के नींबू लिए हैं। छः का मैं इसको काट कर छोटे छोटे पीस कर लूँगी। ये साउथ का अचार है और इसी सीज़न में आते हैं नवंबर में। तो मैंने अभी ये इसका अचार डाला है। पाँच का हम दस बनाते हैं तो दस लेके आते तो पाँच का हम जूस निकालते हैं, पाँच के हम टुकड़े करेंगे छोटे छोटे। और इसके एक नींबू का हम कम से कम पचास साठ पीस करेंगे छोटे छोटे, ज़्यादा बड़े भी नहीं करेंगे। आप जिस हिसाब से खाते हैं उसी हिसाब से हम इसके पीस करेंगे। मैं इसका छोटा पीस करूँगी क्योंकि बाद में ये अचार है वेस्ट होता है बड़े बड़े साइज़ से, तो मैं इसके छोटे छोटे पीस करूँगी। तो मैं इसके बहुत छोटे छोटे पीस करूँगी ताकि ये नींबू ये अचार है वेस्ट भी नहीं हो और बच्चे भी अगर खाए तो वेस्ट नहीं जाए। एक कली का मैं कम से कम पाँच छः पीस करूँगी। अब मैं इसके क्या है, पाँच के मैंने इसमें काट करके और इसके छिलका हटाकर इसको मैं जूस निकालूँगी। और इसके बीज है वो वो भी हम इसको निकालते जाएँगे, वरना क्या अचार के बाद में इसमें मुँह में आएँगे बीज तो वो अच्छे नहीं लगेंगे। तो मैं इसके बीज भी इसको निकालती जाऊँगी साथ साथ में। और अब हम इसके जो पांच नींबू है बड़े साइज़ के, इसका मैं छोटे छोटे पीस करके इसका जूस निकाल लूँगी। जूस भी मैं इसी में डालूँगी, अलग से नहीं निकालूँगी, इसी में निकालूँगी। और अब हम इसमें ये जो रॉक सॉल्ट होता है वो डालूँगी, पिसा हुआ नमक नहीं डालूँगी, इसमें रॉक सॉल्ट डालूँगी। इससे क्या है, अचार का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब ये देखो, मैंने तीन दिन तक मैंने इसमें नमक के पानी में रखा है। तीन दिन के बाद मैं इसमें धूप में रखूँगी। अब मैं इसको क्या है, अचार को निचोड़ निचोड़ के और एक थैली पे डाल लूँगी। अब जूस हमारा एक साइड में हो गया है और नींबू के जो पीस है वो एक साइड में हो गए। अब मैं इन सबको तीन से चार दिन तक इसको धूप में रखूँगी। अब मैं इसको एक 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 करके पूरे को प्लास्टिक के ऊपर फैला दूँगी।
ये हमारा नींबू है, ये भी बनकर तैयार है जूस का। और ये हम इसमें बीज है, वो भी मैं इसको बाद में निकाल दूँगी। ये हमारा नींबू का जो पीस है वो मैंने धूप में सुखा दिया है। तब तक सुखाएँगे जब तक ये हमारा ये जो इसमें नींबू का इसमें टुकड़े में है वो पानी एकदम से पूरा ख़त्म नहीं हो। और ये जो पीस है वो भी एकदम से सूखना चाहिए, वरना हमारा जो अचार है वो ख़राब हो जाएगा, एक साल के लिए नहीं रहेगा। ये देखिए मैंने दूसरे दिन भी सुखा लिया है और ये हमारा जूस है वो आधा हो गया है और नींबू के जो ये पीस है वो भी सूख गए एकदम से, देखो कैसे ब्लैक सा हो गया है। अब मैं इसमें ये जो नींबू के पीस है ये भी इसमें मिला दूँगी। ये कम से कम मेरा एक किलो, दो किलो अचार बनकर तैयार है। अब मैं इसको मिक्स कर लूँगी जूस में। अब मैं इसमें दो कप इसमें मिर्ची डालूँगी। आप ज़्यादा खाते हो तो इसमें ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो। मैं सिर्फ दो कप डालूँगी। अब इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अचार हमारा साल भर तक अच्छा रहता है, बाहर पड़ा रहेगा तो भी अच्छा रहेगा, ये ख़राब नहीं होगा क्योंकि ये धूप में सूखा हुआ अचार है और ख़राब भी नहीं होगा, वरना क्या है किसी किसी अचार में ख़राब हो जाता है। अब मैं इसमें वन फोर्थ इसमें मेथी दाना है वो लूँगी और मैं इसको अच्छे से सेक लूँगी। गैस को हम मीडियम रखेंगे वरना हमारी मेथी है वो जल जाएगी। और मीडियम फ्लेम पे हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। कलर एकदम से ब्राउन कलर का होना चाहिए। ये हमारी मेथी है वो सेक कर तैयार है। अब मैं इसको पीस लूँगी पाउडर को और मैं इसमें अचार में इसमें मिला दूँगी। इससे क्या है, अचार का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप एक बार अपने घर में ज़रूर ट्राई करें क्योंकि ये सालों साल तक चलने वाला अचार है, ख़राब भी नहीं होता। और चावल के साथ में घी डालकर खाने से तो इसका टेस्ट भी और बढ़ जाता है और ये लगता भी बहुत अच्छा है। एकदम सेम नींबू के जैसा अचार है ये, सिर्फ टेस्ट थोड़ा सा खट्टा आता है इसका। अब मैं इसको मिट्टी की वो इसमें जार इसमें भरकर रख दूँगी। आप शीशे के या इसमें जाड़ी में इसमें भरकर रख सकते हैं। प्लास्टिक में मत रखना, वरना प्लास्टिक में क्या अचार ख़राब हो जाता है और अच्छा भी नहीं रहता। आप मिट्टी के बर्तन या कांच के बर्तन में रख सकते हैं, तो इससे अचार का जो कलर है वो भी बना रहेगा और अच्छा भी रहेगा और रंग भी इसका चेंज नहीं होगा। प्लास्टिक में रंग चेंज हो जाता है।
अब मैं इनको भर भर कर रख दूँगी। आप चाहे तो इसको एक साथ में इसका छोंक लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसको थोड़ा थोड़ा करके इसमें यूज़ करूँगी। अब मैं थोड़ा सा आपको बनाकर दिखा रही हूँ इसको। एक कप मैंने इसमें तिल का तेल लिया है। आप अचार को तिल के तेल में ही डालें, इससे क्या अचार का टेस्ट अच्छा आएगा। दो मैंने सूखी मिर्च ली है, थोड़ा सा मैंने लहसुन लिया है साबुत बिना छिला हुआ। एक चम्मच मैंने मोटी सरसों ली है, थोड़ी सी मैंने हींग डाली है। इन सबको मैंने मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें अचार है वो थोड़ा सा आपको बनाकर दिखा रही हूँ। अब इन सबको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। ये हमारा अचार है वो बनकर तैयार हो गया। अब एक साथ में बनाकर रख सकते हैं। मैंने थोड़ा सा ही बनाया, बाकी का मैंने रख दिया है। ये हमारा अचार बनकर तैयार है। अब मैं इसको एक बर्तन में निकाल लूँगी। ये अचार बहुत ही अच्छा बनता है और लगता भी बहुत अच्छा है। ये हमारा अचार बनकर तैयार है। आप मुझे बताइए कि ये आपको कैसा लगा कमेंट्स में। मेरा वीडियो पसंद आए तो आप शेयर, लाइक, सब्सक्राइब कीजिए।